आज हम vintage photo effect को Photoshop में कैसे क्रिएट किया जाता है वो टेक्निक सीखेंगे। ये जो स्क्रीन में आप old style vintage photo effect को देख रहे हैं, इस इफेक्ट को आज हम Photoshop में क्रिएट करेंगे। इस इफेक्ट को क्रिएट करने के लिए हम सबसे पहले कुछ इमेजेस को Photoshop के अंदर ओपन करेंगे। इमेज ओपन करने के लिए मैं शॉर्ट कमांड का यूज़ करूँगा कंट्रोल प्लस ओ, और सिंपली अपनी इमेज को हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर और ओपन में क्लिक करेंगे। इमेज ओपन हो जाने के बाद हम अपने लेयर पैनल को यहाँ पर एक्टिव करेंगे। लेयर पैनल को एक्टिव करने के लिए मैं शॉर्ट कमांड का यूज़ करूँगा F7। लेयर पैनल एक्टिव हो जाने के बाद लेयर पैनल में ये जो बैकग्राउंड लेयर है, इस बैकग्राउंड लेयर के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट। इसके बाद आप फिल्टर मेनू में जाएंगे, कैमरा रॉ फिल्टर, इसमें क्लिक करना है। कैमरा रॉ फिल्टर में क्लिक करते ही कैमरा रॉ का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको ये जो टैब यहाँ पर दिखा रहे हैं, बहुत सारे ऑप्शंस दिखा रहे हैं, तो जिसमें हमें बेसिक ऑप्शन में ब्लैक एंड वाइट इस ऑप्शन को यहाँ सेलेक्ट करना है। इसके बाद हम इस ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे ब्लैक एंड वाइट मिक्स, जिसमें रेड की वैल्यू हम करेंगे 100 और ग्रीन की वैल्यू करेंगे माइनस हंड्रेड। ये वैल्यू को आप अपने इमेज के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम सिंपली स्प्लिट टोनिंग इस ऑप्शन को यहाँ पर क्लिक करेंगे, जिसमें हाईलाइट में यू की वैल्यू 40 और सेचुरेशन हम लेंगे 20 और शेडो में यू की वैल्यू 45 और सेचुरेशन 50। इसके बाद हम इस ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे इफेक्ट वाला, जिसमें ग्रेन का जो अमाउंट है हम यहाँ पर टाइप करेंगे 50, साइज 50 और रफनेस 50, जिसमें पोस्ट क्रॉप विग्नेटिंग इफेक्ट जो है हमारा अमाउंट हम यहाँ पर लेंगे 72 और सिंपली बेसिक वाला जो हमारा पैनल है ये ऑप्शन, इसमें क्लिक करेंगे यहाँ पर और इस पैनल के अंदर हाईलाइट की वैल्यू को हम थोड़ा यहाँ पर बढ़ाएंगे। तो हाईलाइट हम यहाँ पर ले रहे हैं 30, शेडो को हम यहाँ पर लेंगे 10% और क्लियरिटी में हम यहाँ पर वैल्यू टाइप करेंगे माइनस फिफ्टी। ये वैल्यू को हमने यहाँ टाइप कर दिया। इसके बाद सिंपली हम प्रीसेट इस ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और ये प्रीसेट में बॉटम में न्यू प्रीसेट इस ऑप्शन को आपको क्लिक करना है और इसमें क्लिक करते ही न्यू प्रीसेट का एक डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ जाएगा, जिसमें हम ये पूरी सेटिंग्स को एज अ प्रीसेट सेव कर सकते हैं। तो इधर पे हम इसको एक नाम दे देते हैं तो इसको मैंने नाम दे दिया vintage old school effect. Simply okay में क्लिक करेंगे और ये पूरे इफेक्ट को हम अपने इमेज के ऊपर अप्लाई करेंगे। तो सिंपली ओके में हम क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो ये इफेक्ट हमारे यहाँ पर अप्लाई हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट इमेज को हम देखते हैं। ये हमारा नेक्स्ट इमेज है। इस टैब में मैंने यहाँ क्लिक किया। सिंपली हम क्या करेंगे, सबसे पहले लेयर पैनल में अपने बैकग्राउंड लेयर को कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, इसके ऊपर राइट क्लिक किया, कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट और सिंपली फिल्टर मेनू में जाना है, कैमरा रॉ फिल्टर, इसमें क्लिक करना है, जिसमें हम अब कोई भी सेटिंग्स को चेंज नहीं करेंगे। सिंपली हम यहाँ पर क्लिक करेंगे प्रीसेट्स में और vintage old school effect इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और ओके। कितना ईजिली हमने इस इफेक्ट को यहाँ पर अप्लाई कर दिया। यदि आपको इसमें कुछ चेंजेस करना है तो सिंपली आपको क्या करना है, ये जो स्मार्ट फिल्टर हमें यहाँ दिखा रहा है और ये कैमरा रॉ फिल्टर हमें दिखा रहा है, इस नाम के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। तो ये कैमरा रॉ फिल्टर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसमें आप सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं। जैसे ये हमारा एफएक्स है, इसमें इसकी वैल्यू को आप कम कर सकते हैं। ब्लैक एंड वाइट मिक्स है, फिर उसके बाद स्प्लिटिंग टोनिंग है, इसमें आप जो सेचुरेशन लेवल है 50, इसको हम यहाँ पर करते हैं 70। तो 70 करते ये इफेक्ट यहाँ पर चेंज हो गया। सिंपली ओके में क्लिक करेंगे। एक एग्जाम्पल हम और देखते हैं। ये इमेज है हमारी, इस इमेज के लेयर पैनल में बैकग्राउंड लेयर के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, लेकिन कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट। तो इस बार हम यहाँ से नहीं कर रहे हैं इसे convert to smart object. Simply आपको बैकग्राउंड लेयर को सिलेक्ट करना है, फिल्टर मेनू में जाना है और यहाँ पर हम करेंगे कन्वर्ट फॉर स्मार्ट फिल्टर। तो यहाँ से भी हम अपने लेयर को as a smart filter convert कर सकते हैं। तो ये हमसे पूछ रहे हैं to enable re editable smart filter the selected layer will be converted into smart object. तो सिंपली ओके में क्लिक करेंगे और हम फिल्टर मेनू में जाएंगे, कैमरा रॉ फिल्टर। सिंपली हमें कहाँ जाना है, प्रीसेट्स में, और ये vintage old school effect इसको सिलेक्ट करना है, ओके में क्लिक करेंगे। यदि इसमें कुछ चेंजेस करना है, सिंपली हम क्या करेंगे, स्प्लिट टोनिंग में मैंने क्लिक किया और सिंपली सेचुरेशन लेवल जो है इसको मैं थोड़ा यहाँ बढ़ा देता हूँ। तो इसको हम 70% ले रहे हैं और सिंपली ओके में क्लिक कर रहे हैं। So friends, vintage photo effect को Photoshop में कैसे क्रिएट किया जाता है वो पूरी टेक्निक हमने देखी। कैसे हम अपने इमेज के लेयर को कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करके और कैमरा रॉ की मदद से vintage photo effect को अप्लाई कर सकते हैं और एक प्रीसेट को भी सेव कर सकते हैं जो फ्यूचर में हमें कभी ज़रूरत पड़े तो उसे हम यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यदि ये टुटोरिअल आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends for watching my video.